फरवरी 1921 से असहयोग आंदोलन अप्रचार केरल में पिश्क हुए लिया। 16 फरवरी 1921 को वहां इस सिलसिले में चार नेताओं को गिरफ्तार दिया लिया। जिसमें दो हिंदू थे और दो मुसल्मां। इस से केरल में असहयोग आंदोलन ने और जोर पकड़ लिया। जगा जगा जलूस निकाले गए फिरोत प्रदर्शन हुने लगे। कि रफ्तारियां हुई और लोग जेल थे। एरल में एक हजार वर्ष मेले मौपना लोग आकर बसे थी जो अरगों के बच्चर थी। उन्हें से अधिकांश वरीब थी और अज्यान में दूरिक थी। बुखेती या छोटा मुटा व्यापार करते थी। खिलाफत और असयोग अंदोलन की सपाँ में उन्हें अंग्रेजों की सरकार्दवारा मुसल्मानों के साथ यह जा रहे दोवेवार की बात सुनी। उन्हें वित्रू की खुफ्टा करती। और वो अंग्रेजु की तोपों बंदूपों का मुकाबला करने के लिए भाले और तलवारे लेकर निकल पड़े। इस वित्रुह को दबाने के लिए अंग्रेज सरकार में सेना गुला दिया। सेना ने काफी कड़े कदम उठाए और वित्रुह को दबा दिया गया। इस दौरान की सबसे दर्दनाग खटना ये थी कि करीब सौर से अथिक मोपला वित्रुह को मालकाडी के एक दिब्बे में छूसकर कर्मी के मौसम की चलती तो पहर भी काली कट से मत्रास लाया गया। जब गास्ते में एक स्टेशन पर डिब्बे को भूला गया तो साथ से ज्यादा मोपला कम खुतने से मर चुखी थी और बाकी की हालत कम भीर थी। आखिर मदन मोहल मालपिये और मुहमद अले जिन्ना ने मामले को खल करना चाहा पर सफलता नहीं। इसी पीच प्रिंस ओफ वेल्स के भारत आने का समचार आया। कॉंग्रिस ने उनका बहिश्कार करने की खुश नगर थी। इससे विजिश हुकूमत और चड़ने उसका दमन चक्र तेजी से चल पड़ा थी। 17 नवंबर 1921 को जब प्रिंस ओफ वेल्स बंबई पहुचे तो ने बंबई की सड़के और बाजार उचड़े हुए विले। पूरे नगर में हर्टाल थी। गुर्भाग्य से बंबई में प्रदर्शनकारी फिर्जे आभू हो गई। ऌर तब, बिटिibilidad सर्कार को उसे बबादे की लिए वल्क रेयोगना, तौरे सर्कार को उसे बबादे की लिए वर्दोग्निबन lackingा का compression के वर्दार का अबध। पहुचने से पहने ही कानी इन तिन महिलाँ को गिरफ़कर करके वर्दष हकुमत बड़ी बहादुरी का काम किया है। इससे हमारे देश की महिलाउंपूर स्वाकंत्रता संग्राम में भाग लेने की प्रेड़ना मिले की। इस समय तक सुभाष चंद्र बोस सक्रीय रूप से राष्ट्री आंदुननने शामिल हो चुकी। वो नाशनल कॉलेज चलाने के साथ साथ राष्ट्रीय विचारधारा वाले अखबार स्वाराज्य के संपाद की। ब्रिटिश सरकार के तमन बारेक्रमों के बावजूत की सुभाष चंद्र बोस के निर्फित्रों में अनुशासित स्वयम सेवकों ने नारे लगा कर विरूप का विरूप किया। ब्रिटिश हुकूमत इस विरोध को देखकर चौक उचिया। क्योंकि उसे इसका आफ़ास भी नहीं दिला था। फिर तो सुभाष चंद्रोस और उनके साथ की हजान प्रदर्शनकारी स्वयम सेवक गिरुफार कर लिये गए। बात ने सुभाष बावो को छे महीने की जेल की सजा सुनाई थी। दस दसंबर को तेश बंदू चितरंजन दासकुथी के अफ़कार कर दिया था। किरफकारी से पहले चितरंजन ने बड़ा ही ओचस्वी परशन दिया था। तो उन्हें कहा था। मैं अपनी कलाईयों का थार्पड़ियों की चुहन और अपने शरीफ पर बेड़ियों का भोज मैंसूस कर रहा हूं। इस तांसा का कर्द है। समुच्छा भारत एक विशार संभीकर है। कांगरेश का काम रुखना नहीं चाहिए। इससे क्या पढ़ता है कि मुझे पगड़ा जाता है तो दिया जाता है। इससे क्या पढ़ता है कि मैं दीवी करूँ जमार चाहूँगा। जेल में सुभाश रंड़ पोक्स चत्रण जन्दास के संपर्थ में आए। सुभाश बाबु ने वहाँ उनकी न सिर्फ सेवा थी बलकि उनसे बहुत कुछ सीखा थी। उनके साथ राश्ट्रिय आंदोलन की कई लोजनाएं दिवाई। 27 दिसंबर 1921 को एहम्दाबाद में कॉंग्रेस का 33 वा अधिवेशन शुरूब था। इसकी स्वागत समिती के अध्यक्ष वल्लब भाई पटेल। अधिवेशन के पिछता देश बंदू चित्रंजन दास करने वाले की। लेकिन गो तुझेगी। इसके सारे बाहत अध्यक्ष अधिवेशन की कारवाई शुरूए। एहमभबाद कॉंग्रिस अधिवेशन में पहली बात हाग लने वाले दोग खत्तर बहिंकर आए थी। लोग उसियों पर नहीं बलकि जमीन पर बैठे थी। आशा भी अंग्रेजी नहीं बलकि इतनी दुस्तान नहीं। यहां असहयोग आंदोलन और की तेज करने का निर्नगी आ थी। इसके साथ की सविनाय अवग्या आंदोलन शुरू करने इतनी अनमती दे थी। जरता के मन्ने कॉंग्रस की पती विश्वास और सबर्पन की भापना आ चुकी। जातिय मत्भेद और छुआच्छू को दूर करने के लिए जिस पिलक सुराज्य कोश्क की स्थाफना की रही थी। उसमें एक करोन गुप्या इकटा कुछुआ था। इसके साथ साथ विदेशी कप्रों की खुली, स्कूलों, कॉलेजों का भिशकार और असयोग के सभी कारे क्रम तेजी से चल रहे थी। पाच फरवरी 1922 को पोरकपुर के चौरी चौरा में निहत्य ग्रामेर के सानुनी एक चुलूस निकाला। वो जय बोलते हुए शांती से जा रहे थी। अचानक उन्हें प्रिटिश अधिकारियों के नित्त्व में आये कुलिस के दस्ते ने आगे बढ़ने जरू का। और टितर बितर हो जाने के लिए कहा। परन फृद भीड़ वहीं रजी ने इसके बाद पुलिस की गोलिया बरसते लिए। तब तक गोली बरसाते रहे जब तका गोलिया खक्त नहीं नित्तिंगी। खोलियां खत्म हो जाने पर पुलिस वाले ख़ड़ा कर ठाने चलिए और ठाना अंदर से बंद गई भीर उत्ते जितू जी उससे ठाने में आग लगा दिए जिससे बीस पुलिस वाले जलकर बादे। स्वतंतुता संग्राम के इत्वास में यही घटना चौरी-चौराकान के नाम से जानी जाती है। गांधी जी ने जब चौरी-चौराकान की ख़बर सुनी तो उन्होंने बारा फरवरी को ये खोशना कर दी कि अभी जनता सत्याक्रह करने लाइक नहीं हुई है। इसलिए असयोग आंदोलन समाप्त किया जाता है। कांधी जी तक अचानक असयोग आंदोलन समाप्त रिक्रह जाता है। ना सिर्फ जनता बल्कि पहुरस के बड़े-बड़े नेता थी गांधी जी से नाराज होका। इनमें चितरण जन्रास, मोधी डाल देट, लाला लाश पत्वाए, जवाह लाल नेहु आरी तमों। इस प्रकार एक तम अचानक आंदोलन बंध करतेने से गांधी जी की लोकप्रियता को भारी थखका लगा और लोग उनके निद्वत्व में संदेह करने लगे। इधर प्रिटिश सरकार ने जब गांधी जी के प्रती असन्तोष फेल देता, तो उसने अच्छा मौपा समझ कर उन्हें किरफ़कार दिया। 18 मार्च 1922 को एहमदाबाद में सेशन जज भूम फिल्ड की अदालत में गांधी जी के खिलाफ भगतना शुरूगा। अदालत में गांधी जी ने अपने प्रभावशाली बयान में सरकार के राक्षसी काहों के लिल्ड़ और तकार कि प्रिटिश सरकार के ये कार्रे किसी को भी गाज़ोही बनाज़त देता। जज भूम फिल्ड में को जैसे पहले से ही फैसला सोच रखा था। उसमें गांधी जी को चनता में असंतोष फिलाने के अप्राद में छे वर्ष की साधारन भैट के सजा दिए। गांधी जी को किये गए इस कारवास से असायोग आंदोलन कुछ घिला जरूर पढ़ गया। लेकिन राष्ट्रिता की जियोती चल दी रही। इतिहासदार मानते हैं कि असायोग आंदोलन वास्प्रव में पहला जन आंदोलन था। कॉंग्रेस एक ऐसी संस्था बन ले थी जो विदेशी शासिन के खिलाप अहिंसात्मक्वित्रों को संचालित करने का जर्या बन ले थी। अब इस आंदोलन में सिर्फ पुत्पी जीवी ही नहीं बलकि आंजनता भी शामें हो चुटी। बड़ी संख्या में किसान और मस्दूर भी शामें हो गए। लोग खात का कटा बुना खपड़ा खादी बहने लगे थी। दरसल खादी स्वाधीनेगा सेनाली की पोशात बढ़ी। जेल उनकी ससुराथ। लोग हस्ते हस्ते गिरफदार होते और जेल जाते। अनेक शहरों में प्रदर्श बढ़ी। और जुलू से करते। बढ़े भातराब। और हाथ में चंडा लेकर आजादी का प्षब चंडा धीत करते। विजय विश्व तिरंगा प्यारा चंडा उंचा रहे हमारा। सदार शक्ति बरसाने वाला। वीरो को हर्शाने वाला। प्रेम सुधा बरसाने वाला। माथ्र भूमी का तन्मन सारा। जंडा उंचा रहे हमारा। इसकी शान न जाने पाए। चाहे जान भले ही जाए। विश्व विजय करके दिखलाए। तब होवे प्रणपूर्ण हमारा जंडा पूचा रहे हमारा इस कसद्ध गीत के लेखत में श्री श्यामलाल गुप्त पाशक गांधी जी के आवान पर उन्होंने संद उन्निस में नौपनी छोड़तर स्वतंत्रता आंदोलन में सक्रिय रूप से ठाक दिया था उन्हें प्रणपूर के प्रसिद्ध स्वतंतता सेनानी गणेश शंकर विद्याक्ती की प्रेणा से वाश्रक जी ने दो जंडा घीत लिए वो तोनों घीत राजर्शी उर्शोत तंदास तंदन पुखेजे गया तंदन जी ने जो घीत स्विखिल किया वही बाद में लोगों का तं पर इसके रचेता शाम लाल गुक्त वार्शर उखूल है धीरे धीरे पंडित मोतिलाल मेंदू और चिक्रणजन दास के प्रेणा से राष्ट्रिय आनूलन और कॉंग्रेस की राज़नी तुने एक नई दिचाधारा निचान में लिए उनका जिनत था हमें विलार्ण मंडर सुराज जदल को चुनावों में अच्छी सफलता लिए पंडित मोतिलाल नहीं सुराज जदल के मेंदू इसी बीच चचिंप्रनाथ सान्याल रामपसाद बिस्मिल आधि में प्रांथिकारी दल का सब्सक्राइब के पास प्राकोरी स्टेशन पर बेलगारी रोख कर सरकारी हजाना लूपने के जुन में इन लोगों को किरफदार किया गया थी उनमें से तमुक्ते रामपसाद बिस्मिल आश्वाक उल्लाथ रोशन सिंग और राजेंद्रनाथ लाहिए अन्य लोगों को कारवास की लंदी सजाएदी के वल चंडर शेखर आजाद नहीं बखने जा स के शक्ति संचले के देशवंदू चिक्राजंदास स्वतनतता संगराम के उननेताओं में से थी जिन्होंने न सल्का मंगदार बलकि सारे देश के स्वतनतता संगराम को पर तक कदार के embargo